नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। सेना ने जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा जिले में नियंत्रण रेखा पर चीन में बने एक निगरानी ड्रोन को शनिवार को मार गिराया है। यह ड्रोन भारतीय सीमा पर घुस आया था। अधिकारियों ने बताया कि सतर्क जवानों ने कैमरे से lens DJI Mavic 2 pro drone को केरन सेक्टर में हवा में मंडराते हुए देखा और बाद में इसे मार गिराया है। उन्होंने बताया कि ड्रोन को जब्त कर लिया गया है और मामले की जांच चल रही है। मौसम पूर्वानुमान में बताया गया है कि रविवार को राज्य में मौसम साफ रहेगा। राज्य के किसी हिस्से में बारिश की संभावना नहीं है। सुबह और रात में कुछ स्थानों पर कोहरा भी देखा जा सकता है। मौसम विभाग के अनुसार अगले 48 घंटे राज्य के मानसून की विदाई के लिए बेहद अच्छी स्थिति बन रही है। पिछले 24 घंटे में राज्य में लौटता हुआ मानसून कमजोर रहा। राज्य में सबसे ज्यादा अधिकतम तापमान जमशेदपुर का 33 डिग्री, जबकि सबसे न्यूनतम तापमान रांची का 20.8 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। देश विदेश के 30 लाख परिवार आज करेंगे सुंदरकांड का पाठ। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के अनुषांगिक संगठन एकल अभियान के अनोखे प्रयास से रविवार को सुंदरकांड पढ़ने का विश्व रिकॉर्ड बन सकता है। 24 अक्टूबर की शाम तक इस अभियान से जुड़ने के लिए 25 लाख लक्ष्य के विरोध देश विदेश के 30 लाख परिवारों ने निबंधन करा लिया था। बता दें कि रजिस्ट्रेशन का यह सिलसिला रविवार को भी जारी रहेगा। लोग अपनी सुविधा अनुसार अपने अपने घरों में सुबह छह बजे से लेकर रात्रि दस बजे तक सुंदरकांड का पाठ कर सकेंगे। रोजगार के तलाश में लौटने लगे झारखंड के लोग। लॉकडाउन के बाद अनलॉक शुरू हो गया है। अब कुछ गतिविधियां ही प्रतिबंधित रह गई है। दूसरी ओर लोगों को फिर से दूसरे राज्यों में मनचाहा काम मिलने लगा है। यही वजह है कि काफ़ी संख्या में लोग वापस जाने लगे हैं। लोग व्यक्तिगत रूप से अधिक लौट रहे हैं, लेकिन कुछ लोग प्रवासी राज्य कंट्रोल रूम को सूचित कर रहे हैं। ऐसे लोग जो दूसरे राज्यों में जा रहे हैं, उनमें से काफ़ी लोग अपना रजिस्ट्रेशन प्रवासी कंट्रोल रूम में करा रहे हैं ताकि भविष्य में कोई संकट आए तो उन्हें मदद मिलने में आसानी हो। झारखंड के प्रारंभिक शिक्षकों की प्रोन्नति में अधिकारी फंसा रहे पेच। राज्य के प्रारंभिक स्कूलों के शिक्षकों की प्रोन्नति में जिले के अधिकारी ही पेच फंसा रहे हैं। प्रमोशन को लेकर पहले ही संकल्प पत्र जारी किए जा चुके हैं। इसके बावजूद जिले के अधिकारी मार्गदर्शन मांग रहे हैं। जिले से मांगे गए मार्गदर्शन पर शिक्षा विभाग ने फटकार लगाई है। झारखंड में ओबीसी, एसटी और एससी के आरक्षण बढ़ाए जाने पर बोले सीएम Hemant Soren. मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि राज्य सरकार ने सरकारी नौकरी में पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति का आरक्षण बढ़ाने का निर्णय लिया है। शनिवार को दुमका स्थित अपने आवास में पत्रकारों को मुख्यमंत्री ने बताया कि ओबीसी को पहले चौदह प्रतिशत आरक्षण मिल रहा था, इसे बढ़ाकर हमारी सरकार ने सत्ताईस प्रतिशत करने का निर्णय लिया है। वहीं एसटी को पहले छब्बीस प्रतिशत आरक्षण मिलता था, जिसे अट्ठाईस प्रतिशत और अनुसूचित जाति को मिलने वाला आरक्षण दस प्रतिशत को बढ़ाकर बारह प्रतिशत करने का निर्णय लिया है।
केंद्र से अपना हक अधिकार छीन कर लेंगे Hemant Soren. मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि भाजपा नेतृत्व वाली केंद्र सरकार द्वारा गैर भाजपा शासित राज्यों में विकास कार्यों को रोकने या परेशान करने का काम किया जा रहा है। भाजपा के हिडन एजेंडा में गैर भाजपा शासित राज्यों को कमजोर कर किसी तरह से अपनी सत्ता को बनाए रखने और राज्य की गैर भाजपा नेतृत्व वाली सरकार को अस्थिर कर सत्ता हथियाने की रही है। Hemant Soren ने दुमका में शनिवार को संवाददाता सम्मेलन में कहा कि झारखंड का केंद्र सरकार के पास एक लाख करोड़ रुपए से अधिक का बकाया है। इस राशि की मांग केंद्र सरकार से लगातार की जा रही है। उन्होंने कहा कि केंद्र से अपना हक अधिकार छीन कर लेंगे। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने दावा किया है कि भाजपा दोनों सीटें पर उपचुनाव जीतेगी तो हेमंत सरकार की आयु अधिक लंबी नहीं होगी। उन्हें दोनों सीटों पर जीत का भरोसा भी है। शनिवार को प्रदेश जदयू कार्यालय में संयुक्त संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए दीपक प्रकाश ने कहा कि जदयू के साथ भाजपा का संपर्क और समर्थन आगे भी रहेगा। झारखंड हाई कोर्ट में दो नवंबर से फिजिकल और ऑनलाइन सुनवाई। झारखंड हाई कोर्ट अब फिजिकल और ऑनलाइन दोनों तरह से सुनवाई करेगा। इसको लेकर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार की ओर से नोटिस जारी कर दी गई है। नोटिस में कहा गया है कि अगर अधिवक्ता नई याचिका दाखिल करते हैं तो इसमें यह स्पष्ट मेंशन करना होगा कि वे फिजिकल सुनवाई चाहते हैं या फिर ऑनलाइन सुनवाई चाहते हैं। ट्रेन में अकेली महिला यात्रियों की हमसफर बनी मेरी सहेली। ट्रेन में सफर करने वाली अकेली महिला यात्रियों की सुरक्षा को लेकर रेलवे ने उपाय शुरू कर दिए हैं। अब कोई भी महिला अकेले सफर कर रही हो तो डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, इनकी सुरक्षा मेरी सहेली करेगी। इसके लिए धनबाद रेल मंडल के द्वारा ग्रैंड कार्ड सेक्शन से होकर गुजरने वाली यात्री ट्रेनों में पाँच पाँच महिला सिपाहियों की तीन टीम गठित की गई है। यह टीम 24 घंटे सुरक्षा और जागरूकता के अभियान में लगी है। झारखंड में तीन सौ तिरासी नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से 40, चतरा दो, देवघर 16, धनबाद 50, दुमका चार, पूर्वी सिंहभूम 48, गढ़वा 28, गोड्डा चार, गुमला 17, हजारीबाग 16, जामताड़ा एक, खूंटी इक्कीस, कोडरमा तीन, लातेहार आठ, लोहरदगा सात, रामगढ़ दस, रांची छियासी, साहेबगंज दो, सरायकेला सात, सिमडेगा छः तथा पश्चिमी सिंहभूम से सात मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या निन्यानवे हज़ार चार सौ अट्ठाईस है, जबकि बानवे हज़ार पाँच सौ अंठानवे लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ चौंसठ की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या अठहत्तर लाख तिरसठ हज़ार आठ सौ बानवे है, जबकि सत्तर लाख पचहत्तर हज़ार सात सौ तेईस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख अठारह हज़ार पाँच सौ सड़सठ की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस पचास हज़ार दो सौ चौबीस मिले हैं, जबकि बासठ हज़ार एक सौ चौवन लोग स्वस्थ भी हुए हैं। आर्मी के मेजर से ठगी करने वाले बारह साइबर अपराधी देवघर से गिरफ्तार। भारतीय सेना के एक मेजर से ठगी करने वाले शाहरुख समेत एक दर्जन साइबर अपराधी को झारखंड में देवघर जिला की पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इस कार्रवाई में पुलिस ने एक बोलेरो और एक स्कॉर्पियो कार भी जब्त किया है। इन लोगों के पास से इकतालीस मोबाइल फोन, बयालीस सिम कार्ड, सात पासबुक, पंद्रह एटीएम कार्ड व तीन बाइक भी बरामद की गई है।
बाजार में सब्जी खरीदती नजर आई पूर्व शिक्षा मंत्री नीरा यादव। झारखंड के पूर्व शिक्षा मंत्री व कोडरमा की वर्तमान विधायक नीरा यादव शनिवार को कोडरमा बाजार स्थित दुर्गा मंडप में पूजा अर्चना के बाद बाजार में सब्जी की खरीदारी की। इस दौरान उन्होंने सड़क के किनारे सब्जी बेच रही महिलाओं की समस्या भी सुनी और उन्हें दुर्गा पूजा की शुभकामनाएँ दी। शहीद पुलिस जवानों के नाम पर हो सड़क व स्कूलों का नामांकन। पुलिस संस्मरण दिवस के चौथे दिन शनिवार को जिला बल के जवानों ने मैराथन दौड़ में हिस्सा लिया। पाँच किलोमीटर की मैराथन दौड़ कांके रोड स्थित नवीन पुलिस केंद्र शहीद स्मारक स्थल से आरंभ हुई। नवीन पुलिस केंद्र से मोराबादी स्थित स्टेट गेस्ट हाउस होते हुए वापस पुलिस केंद्र पहुंचकर दौड़ समाप्त हुई। सार्जेंट मेजर आर के रंजन ने बताया कि रांची जिला बल के 20 जवान अब तक शहीद हुए हैं। शहीदों के नाम पर स्कूल या सड़क का नामांकन हो, इसे लेकर उपायुक्त को ज्ञापन सौंपा जाएगा। लद्दाख में ड्यूटी के दौरान चान्हो का अभिषेक शहीद। लद्दाख में देश की सरहद की रक्षा करते हुए चान्हो प्रखंड के चोरिया गाँव निवासी जवान 25 वर्षीय अभिषेक कुमार शहीद हो गए। अभिषेक के शहीद होने की सूचना सेना की ओर से उनके परिवार को शनिवार की शाम करीब पाँच बजे दी गई। सेना की ओर से बताया गया कि शनिवार को दिन में करीब अढ़ाई बजे गश्त के दौरान अभिषेक कुमार पहाड़ से फिसलकर खाई में गिरकर घायल हो गए थे। सरना धर्म कोड मामले में सीएम के बयान का स्वागत। राजीव पढ़ा सरना प्रार्थना सभा भारत के राष्ट्रीय अध्यक्ष सरना धर्म गुरु बंधन तिगा ने मुख्यमंत्री के बयान का स्वागत किया है, जिसमें मुख्यमंत्री hemant Soren द्वारा जन आकांक्षाओं को ध्यान में रखते हुए शीघ्र विधानसभा का विशेष सत्र बुलाकर sarna code बिल पारित करने की बात कही है। बलात्कार का कारण कोरोना बताने का सीएम का बयान निंदनीय, बीजेपी। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने मुख्यमंत्री hemant Soren के द्वारा राज्य में बढ़ते बलात्कार की घटनाओं के लिए कोरोना संकट को जिम्मेवार ठहराने की निंदा की है। उन्होंने कहा कि अपनी सरकार की विफलताओं एवं आगामी दो उपचुनाव में महागठबंधन की होती हार को देखते हुए सीएम बौखलाहट में उलूल जुलूल बातें कर रहे हैं। बाबा बैद्यनाथ का दर्शन के लिए 26 अक्टूबर से 1500 श्रद्धालु की अनुमति। डीसी सह जिला दंडाधिकारी कमलेश्वर प्रसाद सिंह ने जानकारी दिया है कि आगामी 26 अक्टूबर से 1500 श्रद्धालुओं को बाबा बैद्यनाथ मंदिर में जलार्पण दर्शन की अनुमति दी जाएगी। इसके तहत झारखंड के साथ दूसरे राज्य के श्रद्धालु बाबा बैद्यनाथ का दर्शन ई पास के माध्यम से कर सकते हैं। आपको बताते चले कि वर्तमान समय में प्रतिदिन एक हज़ार भक्तों को बाबा मंदिर में प्रवेश करने की सीमा निर्धारित की गई है। झारखंड उपचुनाव में जदयू करेगा भाजपा को समर्थन। जदयू दुमका और बेरमो में भाजपा उम्मीदवार को समर्थन देगा। यह घोषणा शनिवार को जदयू के राष्ट्रीय महासचिव प्रवीण सिंह ने की। जदयू कार्यालय में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में प्रवीण ने कहा कि राज्य सरकार को गरीबों की कोई चिंता नहीं है। धनकटनी के बाद राज्य से बड़े पैमाने पर मजदूर का पलायन होगा, क्योंकि राज्य सरकार के पास गरीबों के लिए कोई योजना नहीं है।
भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल पर सीएम Hemant Soren ने साधा निशाना। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने पूर्व सीएम और भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी पर निशाना साधते हुए कहा कि चुनाव चिन्ह और झंडा का रंग बदलने के साथ ही व्यक्ति की सोच और प्रतिबद्धता भी बदल जाती है। सीएम ने कहा कि बाबूलाल जी को क्या हो गया है, जिस भाजपा के खिलाफ लोगों से वोट मांगे उसी भाजपा के साथ कैसे हो गए। धनबाद में बिजली उपभोक्ताओं को समय से पहले बिल भुगतान करने पर एक फीसदी छूट। धनबाद में बिजली उपभोक्ता अगर समय से पहले बिजली बिल का भुगतान करते हैं तो उन्हें एक प्रतिशत का छूट मिलेगा। यह भुगतान ऑनलाइन व ऑफलाइन दोनों के जरिए कर सकते हैं। जिले में दो लाख बीस हजार बिजली उपभोक्ता हैं जो इसका लाभ उठा सकते हैं। झारखंड में भ्रष्टाचार की जननी है भाजपा कांग्रेस। प्रदेश कांग्रेस के प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे ने भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस पर चुटकी लिया है। प्रवक्ताओं ने शनिवार को कहा कि राज्य में भ्रष्टाचार की जननी भाजपा है। राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी के वचनों को दीपक प्रकाश को याद करना चाहिए, जब वे कहा करते थे कि भ्रष्टाचार के हालात यह है कि उन्हें रातों को नींद नहीं आती। लालू प्रसाद हो सकते हैं रिहा। बिहार चुनाव की सरगर्मी के बीच लालू प्रसाद यादव जेल से बाहर आ सकते हैं। बता दें कि जिस दिन उनके बेटे तेजस्वी प्रसाद का जन्मदिन है, उसी दिन लालू दुमका कोषागार से अवैध निकासी मामले में आधी सजा पूरी कर ले रहे हैं। ऐसे में लालू प्रसाद को हाई कोर्ट से जमानत मिलने की संभावना है। ओरमांझी टोल प्लाजा का घेराव। ओरमांझी के चुट्टूपाल टोल प्लाजा में स्थानीय लोगों से टैक्स वसूली शुरू कर दी गई है। इसकी जानकारी मिलने पर स्थानीय लोगों में नाराजगी है। लोगों ने भाजपा, कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेताओं के संयुक्त नेतृत्व में टोल प्लाजा का घेराव किया। यहां पहुंचकर नेताओं ने प्रोजेक्ट मैनेजर हेड से बात की और ओरमांझी प्रखंड के लोगों से टोल टैक्स नहीं लेने की मांग की। palamu जिला के दो अलग अलग सड़क हादसों में आठ लोग जख्मी हो गए हैं। सभी का इलाज अस्पताल में चल रहा है। गढ़वा जिला में कई महिलाएं ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा देना चाहती हैं। लोहरदगा जिला में सेन्हा थाना क्षेत्र के एक कुआं से युवक का शव बरामद किया गया है। रांची नगर निगम छठ पूजा को लेकर तालाब की सफाई अभियान शुरू कर दिया है। श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने मां दुर्गा से महाअष्टमी के दिन राज्य की उन्नति के लिए मन्नतें मांगी है। एचईसी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में एक सौ उनहत्तर अप्रेंटिस की भर्ती में आरक्षण नीति का सही से पालन न करने का आरोप अभ्यर्थियों ने लगाया है। धन्यवाद। हमें आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या बलात्कार का कारण कोरोना हो सकता है। अपना सुझाव वीडियो को एक लाइक कर अवश्य दें। Thank you.